प्रांस के साथ भारत का राफेल लड़ाकू विमान खरीद का सोधा एक बार फिर सुर्खियों में है प्रांस के एक आदेश की आड़ लेकर कॉंग्रेस पार्टी और लिबरिल पत्रकारों ने मोधी सरकार को घेरने के लिए फिर से मुहिम जेर दी है अपने आका यानी राहूल गांदी को खुश करने के लिए देश के तमाम मीडिया हाउस मद गडंद किस्से कहानिया बनाने में जुट गए हैं जबकि हमारे देश का सरवोच न्यायले पिछले बस जुलाई में ही राफेल डील को क्लीन चिट दे चुका है जाहिद है कि सुप्रिम कोर्ट को जब इस दील में कुछ गरबर नजर नहीं आया तो फिर कोई भी डेश कोई भी संस्ता इस पर सवाल उठाए उससे कोई फर्क नहीं बढ़ता है कॉंग्रेस नेटर राहूल गांदी ने हमेशा ही राफेल डील को लेकर उल जुलूल बातें करी है 2018 की विदासबा चुनाओं में और 2019 के लोकसबा चुनाओं के दोरान मन गड़नत आरोप लगाना तो राहूल गांदी का रोज का काम हो गया था पिछले वस जब सुप्रिम कोर्ट ने राफेल डील पर अपना फैसला सुनाया था तब राहूल गांदी को भी जूट बोलने के लिए सक्त चैतावनी दी थी और भहुश्य में ऐसा नहीं करने के लिए कहा था सुप्रिम कोर्ट के साथ ही राफेल बनाने वाली कंपनी दसौल्ट और फ्रांस सरकार भी इस विबान सौदे में किसी भी अनिमित्ता से इंकार कर चुकी है लेकिन राहूल गांदी है कि मानने को तयार ही नहीं है इसके अरावा राहूल गांदी का सबसे ताजा जूट कोरोना वैक्सिन को लेकर है बीते कल दो जुलाई को राहूल ने ट्विट किया कि जुलाई आ गया है वैक्सिन नहीं आई जबकि सर्चाई यह है कि 21 जून से मोधी सरकार द्वारा वैक्सिनेशन का काम अपने हाथ मे लेने के बाद से ही देश में करोना ठीका करन का काम तेजगदी से चल रहा है भारत पुरी दुनिया में वैक्सिनेशन के मामले में अगरिनी देश बन चुका है रोजना औस तन 50 लाग से अधीक लोगों को ठीका लगया जा रहा है और देसंबर तक पूरी आबादी के वैक चैनल को सबस्ट्राइब कीजिए जय हिंद जय भारत